आपको सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, फिर यहाँ search करना है PMUY इन, फिर आपके उस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की ऑफिशियल साइट आ जाएगी। दोस्तों, आप यहाँ से लैंग्वेज वाले ऑप्शन में जाकर लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ हिंदी सेलेक्ट कर रहा हूँ ताकि समझने में दिक्कत ना हो। वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, तभी अच्छे से समझ में आएगा। अब आपको यहाँ ऊपर न्यू उज्ज्वला कनेक्शन दो दशमलव शून्य पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने तीन कंपनियों का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ से पात्रता व दस्तावेज भी देख सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पात्रता मानदंड एवं दस्तावेज का नोटिफिकेशन आएगा, आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद आपको इसे हटा देना है। अब आपको यहाँ से कोई भी एक गैस कंपनी चॉइस करना है। आप कोई भी एक अपनी इच्छा से चुन सकते हैं। मैं यहाँ एचपी गैस कंपनी चुन रहा हूँ। अब आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, नंबर एक रेगुलर कनेक्शन व नंबर दो उज्ज्वला बेनिफिशरी कनेक्शन। अब आपको यहाँ नंबर दो उज्ज्वला बेनिफिशरी कनेक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है तथा नीचे डिस्ट्रीब्यूटर यानी गैस कनेक्शन एजेंसी चॉइस करनी है। आप यहाँ नाम व लोकेशन के द्वारा कोई एक एजेंसी चुन सकते हैं। मैं यहाँ लोकेशन के द्वारा चुन रहा हूँ। आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं जो आपको आसान लगे। अब नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ आधार ई के वाई सी व आधार कार्ड के एड्रेस के लिए पूछा जाएगा। आपको इस कॉलम को टिक कर देना है तथा नीचे आधार एड्रेस वाले कॉलम को भी टिक कर देना है। फिर आपको यहाँ नीचे आधार नंबर डालना है जिसके नाम से कनेक्शन लेना चाहते हैं और कैप्चा डालकर जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके आधार में जो मोबाइल नंबर डले हुए हैं उस फ़ोन पर ओटीपी आएगा। आपको यहाँ ओटीपी व कैप्चा डालकर गेट डाटा फ्रॉम यूडीआई पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कैंडिडेट की सारी डिटेल शो हो जाएगी। अब आपको यहाँ नीचे नाम पता डालना है, ध्यान रखें गलती ना करें। शादीशुदा औरत के लिए आप यहाँ एम आर एस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करें। फिर यहाँ नाम डालना है और नीचे अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। मैं यहाँ ओबीसी सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपको नीचे यहाँ राशन कार्ड नंबर व राशन कार्ड इश्यू डेट दर्ज करना है तथा नीचे यहाँ मोबाइल नंबर व ईमेल एड्रेस डालना है। यहाँ पर कैंडिडेट की बैंक डिटेल दर्ज करना करे। राशन कार्ड में जितने मेंबर है सबकी डिटेल भरनी है तथा कैंडिडेट का राशन कार्ड के मुखिया से क्या संबंध है वो दर्ज करें और उसका नाम, Aadhaar number, date of birth, उम्र डालकर नीचे सबमिट करें। आपका फॉर्म भरकर तैयार है। एल अब आपके पास एजेंसी से फ़ोन।